गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके अपने परिवार, आपके अपने YouTube channel E R dot amitesh classes पर हम स्वागत करते हैं। वैद्युत क्षेत्र की रेखाएँ किसे कहते हैं? इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स। वैद्युत क्षेत्र रेखा, वैद्युत क्षेत्र में खींचा गया, वैद्युत क्षेत्र रेखा, वैद्युत क्षेत्र में खींचा गया वह सरल रेखा है जिसके किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श या काल्पनिक रेखाएँ होती हैं जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता को प्रदर्शित करती हैं। क्या दिखाती है? वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता को प्रदर्शित करती है तथा उस बिंदु पर एकांक क्षेत्रफल से अभिलंबवत गुजरने वाली बल रेखाओं की संख्या को प्रदर्शित करती है, तीव्रता के परिणाम को प्रदर्शित करती है। किसको प्रदर्शित करती है? तीव्रता के परिणाम को। और इसको इंग्लिश के capital letter E one, E two, E three, E four और ई फाइव, ये देखो सीधे जाती हैं, नब्बे डिग्री का कोण बनाती हुई जाती है, इसीलिए इनको अभिलंबवत माना जाता है। जो लाइंस सीधे नब्बे डिग्री का कोण बनाती हैं उसको अभिलंबवत माना जाता है। और ये क्या रहती हैं? सीधे जाती हैं, एकांक क्षेत्रफल। एक, जिस स्थान पर वैद्युत रेखाएं बहुत पास-पास में होती हैं वहाँ वैद्युत क्षेत्र बहुत प्रबल होता है, और जहाँ दूर-दूर होती है वहाँ क्या होता है? वैद्युत क्षेत्र काफ़ी दूरी पर होता है, ये बहुत ही कम होता है, अपेक्षाकृत क्या होता है? क्षीण होता है। जैसे आपका होता है, इसमें हम ले लिए ई वन है, ई ए, ई एरिया के अंदर वैद्युत क्षेत्र क्या रेखाएं यहाँ बहुत पास पास होंगी, और ई बी क्या होता है? काफ़ी दूरी पर है, तो यह काफ़ी दूरी पर होंगी। बी देखो इनके इनके बीच में काफ़ी क्या है? दूरी है, तो इनके बीच काफ़ी दूरी होती है। तो ये वैद्युत क्षेत्र रेखाएं थी, electric lines of forces, electric lines जाती हैं, वैद्युत क्षेत्र की रेखाएं, ये अभिलंबवत गुजरती हैं, नब्बे डिग्री का कोण बनाती हैं। तो ये कक्षा बारह की यूपी बोर्ड की क्लास थी जो आपके आने वाले बोर्ड परीक्षा के लिए विशेष करके महत्वपूर्ण है। यही सहयोग और प्यार इस परिवार या फैमिली यूट्यूब चैनल या डाटा amitesh क्लासेस के ऊपर बनाए रखे दोस्तों। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।